आखिरकार राज्य में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव का रास्ता साफ हो गया, तिथियों की भी घोषणा हो गई है। अब राज्यपाल ने भी अपनी सहमति दे दी है। एक साल लगभग आ, से कहीं अधिक, डेढ़ साल से भी अधिक समय से लगातार एक्सटेंशन मिल रहा था, कोरोना एक वजह है। हमारे साथ ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर साहब हैं। सर, क्या कुछ डेट प्रिपरेशन किया गया है वोटिंग के लिए?
देखिए, जहाँ तक है कि विभाग की ओर से इसको कैबिनेट में भेजा जाता है और माननीय मुख्यमंत्री कैबिनेट के प्रत्याशा में महामहिम राज्यपाल के यहाँ भेजने के काम किए थे। और जब भी अभी जैसे हमको सूचना मिली है कि महा माननीय राज्यपाल जी ने उस पर मुहर लगा दी है और इसको जो नोटिफिकेशन करना है चुनाव आयोग को, आज हो या सोमवार हो तक हमको लगता है कि घोषणा वो करेंगे।
कितने चरण में आप लोग
तो जैसा जैसा टीवी न्यूज में भी आ रहा है, हम लोग भी देख भी रहे हैं कि चार चरणों में जो आपका हो रहा है, आपका पंचायत त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव हो रहा है और उसके बाद ही एक नतीजा जो फलाफल होता, रिजल्ट होता निकलेगा। और ये सारी विस्तृत जो है चुनाव आयोग नोटिफिकेशन के जरिए कौन दिन से शुरू होगा, इसका परिणाम जो रिजल्ट होगा क्या एक ही दिन में होगा या चार चरण का एक साथ होगा, ये सारे निर्णय जो है चुनाव आयोग करते हैं। और हमारा ये था कि हम चुनाव कराएंगे, बहुत लोगों ने इसका बहुत आलोचना भी किया है। 2020 31 दिसंबर को इसका कार्यकाल समाप्त हो रहा था त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव, और सारे लोग को इस बात का पता भी था जो समय महामारी पूरे जोर पूरे देश में चला हुआ था। सेकंड हम लोग में लिए थे निर्णय, लेकिन कुछ कारणों में हम लोग नहीं कर पाए। और इस बार हम लोग कोशिश में थे कि गांव की सरकार वो कायम रहे, पंचायती राज जो है कायम रहकर गांव के ग्रामीण क्षेत्र के लोगों विकास के लिए, आर्थिक उन्नयन के लिए लगे रहे। इस दिशा में पंचायत चुनाव हम लोग कराना चाह रहे थे। अब बहुत दिनों के बाद करीब करीब 16 महीना के बाद चुनाव का डिक्लेरेशन हुआ होने जा रहा है। चुनाव आयोग के द्वारा आज, आज नहीं तो परसों तक हो ही जाएगा और मई महीने तक अंत तक चुनाव प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी।
मेरा एक ये कहना है सर कि अभी भी पंचायत चुनाव को लेकर कई सवाल उठ रहे हैं आपकी सरकार पर। एक उठ रहा है कि आप ट्रिपल टेस्ट नहीं कराएं, दूसरा ओबीसी का आरक्षण का कोई हिसाब किताब नहीं है। तो जब बोल रहे हैं, विपक्ष का कहना है कि जब इतना साल लेट हो ही गया तो और क्यों नहीं रुक के पूरा ठोस काम क्यों नहीं करना चाहती है?
देखिए, इतना साल रुक गया ये कहना बड़ी मुश्किल है। ऐसा नहीं है 5 साल रुक गया, ऐसी तो है नहीं।
अगर हम चुनाव करा लेते एक माने तीन महीने जनवरी का पहले तो हो ही जाता इसी रिश्ते से जो पहले का नियम था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में का आदेश को देखा जाए बढ़िया से, सुप्रीम कोर्ट का आदेश में ये लिखा है कि आप ओबीसी का ट्रिपल टेस्ट कराकर ही चुनाव कराइए। और जनवरी में सुप्रीम कोर्ट का एक निर्णय मध्य प्रदेश के खिलाफ में आया था, सुन लिए मेरे बात को, और उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि जब तक आप ओबीसी का ट्रिपल टेस्ट नहीं कीजिएगा तब तक आप चुनाव पंचायत नहीं करा सकते हैं। उन लोगों ने भी ट्रिपल टेस्ट कराया और सुप्रीम कोर्ट में गया अपना दाखिल करने के लिए, हमने करा लिया, अब हमको समय दिया जाए। वो ओबीसी का ट्रिपल टेस्ट को मान्य नहीं हुआ, खारिज कर दिया गया। और साथ साथ ये भी उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि अगर आपका वहाँ चुनाव जरूरी है तो आप करा सकते हैं। तो उसी आधार पर हम जानते हैं कि त्रिस्तरीय ट्रिपल टेस्ट जब बोलते हैं, इसमें आरक्षण ओबीसी का के साथ साथ तीन चीज को देखने के लिए कहा गया। एक ओबीसी उसका रहन सहन से लगता है कि नहीं, उसका खान पान से लगता है कि नहीं। तो हमारा पहले एक स्टेट गया और वो जब लेकर गया तो बोले नहीं तुम्हारा सर जो है ट्रिपल टेस्ट ओबीसी नहीं हुआ है, इसलिए तुमको ये ओबीसी का नहीं, तुम इसको तैयार करो और तत्काल तुम चुनाव कराओ। कहीं सब कोई जानता है कि पंचायती राज का पैसा भारत सरकार से दे, देती है और जिसके बल पर ग्रामीण क्षेत्र का विकास होता है, रोजगार होता है, और सारे काम अगर ठप जाता है तो निश्चित तौर पर लोगों का दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। अगर ओबीसी का आरक्षण कुछ दिनों के लिए टल जाता है और फिर नए सिरे से बढ़िया से हम कर लेंगे तो आने वाले दिनों का सोच करके हम काम कार्य करते हैं। जो
नहीं तो इसका मतलब तो ये हो गया ना सर कि आप सिर्फ 2000 करोड़ रुपया जो केंद्र से प्रतिवर्ष पंचायत में आता है उस पैसा को लेने के लिए jharkhand करा रही है ट्रिपल टेस्ट।
एक, एक, एक
ओबीसी को आप नहीं सम्मान देना चाहते जो आरोप लग रहा है। और दूसरा एक और लोबिन हेम्ब्रम बार बार कह रहे हैं, दीपक बिरुवा कह रहे हैं, कई संथाल के नेता कह रहे हैं कि पेशा कानून को भी आप लोगों ने दरकिनार कर दिया, जबकि उसका ड्राफ्ट तैयार करना था और इसी सरकार में ऐसी इच्छा थी कि सब काम हो जाता पेशा।
देखिए, बहुत कुछ बहुत कोर्ट का पेशा कानून का देखिए 2010 में चुनाव हुआ, 2015 में चुनाव हुआ, 2020 बीस में होना था, यही ना। और हम लोगों ने जो रिजर्वेशन था एसटी का, एससी का, उसमें कहीं कटौती नहीं हो रहा है। अब गाइडलाइन उठाकर देख लीजिए।
नहीं तो पेशा तो कहता है कि चुनाव कराइए ही मत,
तो देखिए पेशा क्या कहता है नहीं कहता, हम बोलते हैं कि ये एक परंपरा जो है हमारा यहाँ 2010 में देखने मिला, दस दो हज़ार पंद्रह में देखने मिला।
तो मतलब पिछली
तो मगर हम भी जब आते हैं तभी बात उठती है, पहले पे क्यों नहीं बात उठी? ये तो देखिए, ये तर्क पर हम नहीं जाना चाहते हैं। हमारा एक ही ये था कि हम पंचायत चुनाव जल्द से जल्द करा ले ताकि हमारा ग्रामीण क्षेत्र का सरकार बनी रहे। हमने उस दिशा में काम किया है। जहाँ तक यहाँ पर, यहाँ आप लोग कह रहे हैं ओबीसी ठगा हुआ महसूस कर रही है, नहीं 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 आप लोग बोल रहे हैं आरोप लग, आरोप प्रत्यारोप तो लगाना है, लग, लगाते ही है, राजनीति है, एक दूसरे पर आरोप और प्रत्यारोप लगा रहे हैं।
नहीं, ऐसा आरोप लग रहा है।
लेकिन हम अब विश्वास के साथ कहते हैं कि ओबीसी का आरक्षण भारतीय जनता पार्टी ने कटा था, जो 27 से चौदह कर दिया था, हम उसको 27 परसेंट ले जाएंगे। ये jharkhand की सरकार और हेमंत सरकार के नेतृत्व में हम लोग 27 परसेंट आरक्षण बहुत जल्द करने के जा रहे हैं।
एक आखिरी सवाल सर, क्या इस कानून में मोरल कोड ऑफ कंडक्ट लागू होता है? क्या विकास की योजनाएं रुक जाएंगी या सरकारी काम रुक जाएंगे, नया योजना नहीं लॉन्च होगा, या चूंकि ये दलगत चुनाव नहीं हो रहा है तो इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता?
निश्चित तौर पर दलगत चुनाव नहीं हो रही है। बहुत लोगों का मानना है जो दलगत जब चुनाव नहीं हो रहा है तो निश्चित तौर पर आचार संहिता इसका कोई मायने नहीं रखता है। कुछ लोगों का कहना कहना चाह रहे थे कि कुछ आरक्षण जो आचार संहिता लगना चाहिए। मैंने गाइडलाइन मंगाने की काम किया है और इसलिए मंगाने के काम किया है एक गांव से रोड होकर गुजर कर दूसरे गांव चला जा रहा है, तो ऐसे रोडों पर अगर हम ये लगा देते हैं, बैंड लगा देते हैं, तो विकास की गति घट जाएगी। जब हम जान रहे हैं कि किसी भी दल और किसी भी पार्टी को इसमें लाभ पहुंचाने की बात हम नहीं करते हैं, तो ऐसा किया जा सकता है कि नहीं, उसका हम दिखवा कल ही हम बोले कि इसको बढ़िया से देख लो ताकि आपस में कोई विवाद नहीं हो।
जो पहली बार चुनाव फेस करेंगे उनके लिए कोई संदेश, या आप क्या चाहते हैं यूथ ज़्यादा पार्टिसिपेट करे गांव के, या फिर कैसा हो उनके लिए कोई जो नया पहली बार राजनीति में आना चाहते हो गांव की सेवा करना?
राजनीति में जो वही लोग आने के लिए हम आह्वान करेंगे जो लोग समाज सेवी के रूप में समाज के काम करते आ रहे हैं, वैसे लोग इस पंचायती चुनाव में भाग ले। चुनाव का जो सिलसिला विगत दिनों में जो देखने मिला कि एक पंचायत चुनाव में तो मोटरसाइकिल दौड़ रहा है, गाड़ियाँ दौड़ रही हैं, और जिसका भौगोलिक अगर लंबा चौड़ाई अगर देखा जाए तो एक किलो दो किलोमीटर से ज़्यादा नहीं है। तो इस परंपरा को तोड़ना भी चाहिए। और राजनीति में जो आता है वो मानव सेवा के लिए आता है, और वैसे लोग को आना चाहिए जो जन का जनता के हित के लिए सोचे, क्षेत्र विकास के लिए सोचे। और मैं तो कहूँगा कि इसमें नए सोच और नए विचार के पढ़े लिखे नौजवान ज़्यादा आए, जो उसे समाज का ज्ञान भी है और नौजवान तेज तर्रार भी होते हैं और नई सोच और विचार लेकर क्षेत्र के विकास भी अच्छा से कर सकेंगे। महिला से महिला का भी पार्टिसिपेट होनी चाहिए, महिला को भी आगे होना चाहिए। और हम जो विभाग में काम करते हैं, हमने महिला को बराबर तरजीह देने की काम करते हैं। और ग्रामीण क्षेत्र में आजकल महिला सबसे ज़्यादा आगे निकल रही है, इसलिए महिला युवाओं का और बुजुर्ग का भी कुछ होना चाहिए, सभी का सम्मिश्रण होकर एक अच्छा टीम बने जिससे पंचायत का कार्य बाधित नहीं हो, बढ़िया से चले।
शुक्रिया। तो आलमगीर साहब ने कह दिया कि युवाओं को ज़्यादा तर आना चाहिए और सिर्फ राजनीति को जो पेशा के तौर पे देख रहे हैं उनको नहीं, जिनके लिए समाज सेवा ही उद्देश्य है वो। दूसरी बात कि इस चुनाव की वजह से विकास कार्य बाधित नहीं होंगे फिलहाल, तो इसलिए भी आपको चिंतित नहीं होना है। जहाँ तक इनकी सरकार पे अगर आरोप लग रहा है ट्रिपल टेस्ट को लेकर, तो वो कह रहे हैं कि हमारी सरकार ओबीसी को आरक्षण 27% देगी, वो हमारा वादा है और हम पूरा करेंगे। और अब हम डिले नहीं कर सकते थे क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी इसकी हरी झंडी दे दी है कि बिना इसके कराए भी कोई मैंडेटरी नहीं है कि ट्रिपल टेस्ट करा के ही चुनाव कराना है, इसलिए हम करा रहे हैं ताकि केंद्र का पैसा आए और गांव का तेजी से विकास हो। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.